Hello, welcome to my choice kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ मुंबई का स्पेशल रगड़ा पैटीज़। तो इसके लिए मैंने जो वाइट वाले मटर होते हैं ये लिए हैं और इसको रात भर के लिए मैंने भिगो दिया था और अब हम इसे विसल लगा लेंगे चार से पाँच और इसे बॉईल कर लेंगे। और ये है पैटीज़ के लिए आलू जिसे मैंने मैश कर लिया है, बॉईल किया हुआ, और इसके अंदर हम डालेंगे हरी मिर्च और धनिया और साथ में थोड़ा सा नमक, लाल मिर्च पाउडर, साथ ही डालेंगे इसके अंदर धनिया पाउडर, आधा आधा चम्मच डालेंगे क्योंकि हमारे रगड़े में भी, और साथ ही डालेंगे चाट मसाला एक चम्मच। आधा आधा ही डालेंगे क्योंकि ऑलरेडी हम जब रगड़ा बनाएंगे उसमें भी मसाले होंगे और चटनी भी यूज़ करेंगे तो उसमें भी मसाले पड़ेंगे, तो इसलिए इसमें कम ही डालेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद बाइंडिंग के लिए इसके अंदर हम डालेंगे कॉर्नफ्लोर दो चम्मच, ये देखिए, और इसको भी हम अच्छे से इसके साथ मिक्स कर लेंगे ताकि इसकी टिक्की हम आसानी से बना सकें, यानी कि पैटीज़ बना सकें। तो पैटीज़ बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लिया है और इसके बाद अपने हम पैटीज़ तैयार करते हैं। तेल लगाने से क्या होता है, जो हमारे पैटीज़ हैं हाथों पे चिपकते नहीं हैं और इजीली बन जाते हैं। तो इस तरीके से बॉल के टाइप में आप इसका रोल लीजिए थोड़ा सा और इसके पैटीज़ तैयार कर लीजिए। ये देखिए, ये मैंने पैटीज़ तैयार कर लिए हैं। इसी तरीके से हम सारे पैटीज़ अपने तैयार कर लेंगे। ये देखिए, ये सारे पैटीज़ मैंने तैयार कर ले कर लिए हैं। अब हम गैस पे रखेंगे एक तवा। इतने तवा गर्म होता है, मैं आपको ग्रीन चटनी इसकी बता देती हूँ। तो इसके लिए मैंने लिया है धनिया पुदीना, जितना धनिया लेंगे उतना ही पुदीना लेना है। साथ ही लिए हैं तीन से चार हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा, साथ ही लिए हैं सात से आठ लहसुन की कलियाँ। तो इस सबको मिक्स करके हम इसका चटनी बना लेंगे ग्राइंडर में जब तक, और साथ ही आधा चम्मच काला नमक। तवा हमारा गर्म हो गया है, इस पे हम थोड़ा सा तेल लगाएंगे पहले और इसके बाद अपनी टिक्की को फ्राई करेंगे। एक साइड से फ्राई होने के बाद हम पलट देंगे। ये देखिए, एक साइड से हमारी पक गई है तो हम इसे पलटते हैं। ये देखिए कितना अच्छा इसका कलर आया है, ब्राउनिश कलर, बहुत ही लाजवाब। तो इतने हमारी जो पैटीज़ हैं दूसरी साइड से पकती हैं, हम दूसरी साइड अपना रगड़ा तैयार करते हैं। तो पहले इस पर थोड़ा सा ऑयल हम चारों तरफ डाल देंगे ताकि ये नीचे से भी अच्छे से क्रिस्पी हो जाएं।
और अपना रगड़ा तैयार करते हैं। तो इसके लिए देखिए मैंने बॉईल कर लिया था इसको, मटर को, और अच्छे मैशी हो गए हैं। एक पैन में तेल डाला है, साथ ही डाली है थोड़ी सी हरी मिर्च और आधा चम्मच हल्दी पाउडर, साथ ही डालेंगे आधा चम्मच धनिया पाउडर। हमें जो हम रगड़ा बना रहे हैं इसके अंदर भी कम ही मसाले यूज़ करने हैं, क्योंकि ऑलरेडी हमने पैटीज़ में भी डाला है और चटनी में भी हमारे मसाले हैं, तो हमें कम ही मसाला इसमें यूज़ करना है। बस ये तीन चीज़ें डाल के हम इसे मिक्स कर लेंगे और इसके अंदर अपना बॉयल किया हुआ मटर यानी कि रगड़ा ऐड कर देंगे। ये देखिए मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और एक बॉयल आने देंगे। इतने इसके अंदर बॉयल आता है। हम अपनी टिक्की को दूसरी साइड से देख लेते हैं सिक गई है कि नहीं। ये देखिए हमारी जो टिक्की है दूसरी साइड से भी हो गई है। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए दोनों साइड से अच्छी क्रिस्पी हो गई हैं। बस इसको हल्का सा और हम क्रिस्पी करेंगे और इसे उतार लेंगे। ये देखिए एक से दो मिनट के लिए और इसे कुक करेंगे। और यहाँ पे हमारे रगड़े में एक बॉयल आ गया है। इसके अंदर हम आधा नींबू निचोड़ेंगे, साथ ही इसके अंदर डालेंगे आधा चम्मच नमक या फिर सॉल्ट टू टेस्ट आप अपने अकॉर्डिंगली ऐड कर सकते हैं। और बस इसे मिक्स कर देंगे और थोड़ा सा इसे हम गाढ़ा होने देंगे। यहाँ टिक्की भी हमारी तैयार है, इसे उतार लेंगे हम। ये देखिए और रगड़ा भी हो गया है तैयार। तो देर किस बात की है, चलिए अब हम इसे सर्व करते हैं। गैस को कर देते हैं बंद। तो पहले प्लेट में हम डालेंगे रगड़ा, इसके बाद रखेंगे इसके अंदर एक पैटीज़, ये देखिए, और इसके बाद हम इसके अंदर ऊपर से भी डाल देंगे रगड़ा, ये देखिए। और इसके साथ डालेंगे हरी चटनी जो मैंने अभी आपको दिखाई थी वो, और साथ ही इमली की चटनी, ये भी मैंने घर पे ही बनाई है। इसकी रेसिपी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। थोड़ा सा प्याज, थोड़ा टमाटर और सेव के बिना तो क्या ही बात बने।
ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा सेव। तो रेडी है हमारा Ragda Pattice Recipe. पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। ये देखिए कितना लाजवाब इसका कलर और टिक्की, वाव, आ रहा है ना मुंह में पानी। तो एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। Thank you.